Hello student, welcome back to channel Dinesh sir. इसमें बात करेंगे JEE Mains और NET की जो एग्जाम्स है, क्या वो डिलीटेड सिलेबस के क्वेश्चन भी उसमें आएंगे या रिड्यूस सिलेबस के ऊपर ही बेस्ड होगी या टोटल हंड्रेड परसेंट सिलेबस उसमें पूछे जाएंगे। इस के ऊपर आज कन्फ्यूजन इसलिए हो गया क्योंकि डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं पूरे भारत देश के, उन्होंने एक वेबिनार में बच्चे के क्वेश्चन का आंसर देते हुए इसके ऊपर जो है स्पेसिफिकेशन दिया था कि JEE Mains और NET की जो एग्जाम होगी उसमें रिड्यूस सिलेबस से किस तरह के क्वेश्चन आएंगे या डिलीटेड सिलेबस से आएंगे या नहीं। यहाँ पर आप गूगल में जब सर्च करते हैं तो बिजनेस टुडे का एक आर्टिकल कहता है कि J E E NEET board exams will be based on reduced syllabus, education minister. नीचे एन डी टी वी की तरफ से आपको दिख रहा है, ये ओरिजिनल एन डी टी वी नहीं है, ये powered by career three sixty है। इनका कहना है कि board exams twenty twenty one J E E NEET will be based on reduced syllabus. इन्होंने सुबह आठ घंटे पहले जो है ये अपडेट किया था। ये एक ब्लॉग है करियर थ्री सिक्सटी का। यहाँ फर्स्ट पोस्ट का कहना है J E E NEET board exams twenty twenty one will be set based on reduced syllabus, says education minister. तो क्या ये सही है? क्या डिलीटेड सिलेबस जो नहीं आएगा JEE Mains NEET में? तो बिल्कुल ये गलत खबर है। इनका जो इंटरव्यू है उसको सही से इंटरप्रेट नहीं किया गया। और अभी कुछ देर पहले ही ये जो ब्लॉग है N D T V okay education और ये powered by career three sixty है, इन्होंने अभी अभी ब्लॉग का टाइटल जो है मॉडिफाई कर दिया है। इन्होंने साफ यहाँ लिखा है कि board exam twenty twenty one on reduced syllabus, more questions on J E E NEET education minister. देखो इन्होंने पूरे आर्टिकल को चेंज कर दिया है। पहले यहाँ पर इन्होंने दिया था कि ये जो जेई नीट जो है रिड्यूस्ड सिलेबस के ऊपर ही बेस्ड होगा। यहाँ पर जो ओरिजिनल खबर है टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से आप देख सकते हैं, इन्होंने सही से इंटरप्रेट किया हुआ है। क्या खबर है ध्यान से देखिए। टाइम्स ऑफ इंडिया ने यहाँ बताया कि board exam twenty twenty one syllabus reduced by thirty percent, more options in J E E NEET. यानी कि इन्होंने सही से आंसर दिया है कि जो बोर्ड एग्जाम है उसमें थर्टी परसेंट सिलेबस जो है कम कर दिया गया है और जेई नीट के अंदर जो रिड्यूस सिलेबस है उसमें से क्वेश्चंस आएंगे और डिलीटेड सिलेबस के भी क्वेश्चंस होंगे, लेकिन ऑप्शन ज़्यादा होंगे। जैसे कि आप जानते हो कि नब्बे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे हर सब्जेक्ट में और उसमें से पंद्रह क्वेश्चन ऑप्शन होने वाले हैं, पचहत्तर क्वेश्चन का जवाब देना होगा, निगेटिव मार्किंग भी नहीं है जेई में। तो इस तरह से ये जो है खबर जो है कि सिर्फ डिलीटेड सिलेबस जो है वो JEE Mains और NET में नहीं पूछा जाएगा, बिल्कुल गलत है। जो JEE Mains और NET की तैयारी कर रहे हैं उन्हें हंड्रेड परसेंट सिलेबस की तैयारी करनी है। तो बच्चों आप ध्यान रखो, मैंने यहाँ कंफर्म कर दिया है, जो कन्फ्यूजन दूर हो चुका है कि जो JEE Mains और NET में जो एन सी ई आर टी या सी बी एस ई है उसका हंड्रेड परसेंट सिलेबस आएगा। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी जानकारी पसंद आई होगी। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय एवरीवन।